Hi everyone, good evening, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो दिन है बुधवार और शाम के करीब छः बज रहे हैं और बाहर ना बिल्कुल अंधेरा हो गया। इस समय ना बारिश हो रही है, बादल तो बहुत तेज़ घिरा हुआ है लेकिन बारिश बहुत धीमे धीमे हो रही है। घिरा था तो लगा था कि बहुत तेज़ बारिश आएगी आंधी तूफान के साथ, लेकिन ऐसा हुआ कुछ नहीं। मतलब आजकल यही मौसम चल रहा है, घिर तो इतना रहा है, लग रहा है कि अब कितनी बारिश होगी, लेकिन वही छिटपुट छिटपुट बारिश हो रही है और गर्मी इतनी ज़्यादा बढ़ी हुई है ना। अभी थोड़ा सा वही मौसम जो है शाम को ठीक हुआ है, दोपहर में तो बहुत ज़्यादा उमस थी, बहुत ज़्यादा गर्मी थी। तो मैं यहाँ पे जो है सब्ज़ी वगैरह लेके बैठ गई हूँ रात का खाना बनाने के लिए, जो सब्ज़ी बनेगा। और लहसुन तो थोड़ा सा जल्दी ही मैं बैठ गई हूँ, छः बज रहे हैं अभी, तो अभी टाइम है, तो लहसुन थोड़ा सा मैंने ज़्यादा ले लिया है। तो मुझे जब भी टाइम मिलता है ना तो लहसुन मैं बढ़ा के ले लेती हूँ और उसे छील लेती हूँ। ऐसा कुछ नहीं रहता है, मतलब डेली के डेली दो तीन ऐसे छीलती रहती हूँ ना, तो एक रहता है मतलब उतना रहता है, मुझे डेली खाना बनाते समय नहीं करना पड़ता है। और शाम के टाइम ही ज़्यादा होता है, सुबह तो लहसुन के लिए कभी टाइम नहीं मिलता है। तो यहाँ पे सब्ज़ी वगैरह मैंने कट कर लिया है, देखिए परवल, आलू और वो प्याज, और ये लहसुन भी एक प्लेट पूरा छील लिया था, तो इसे बॉक्स में भर के रख दे रही हूँ फ्रिज में। और अभी आज के लिए ना लहसुन छिला हुआ है तो उसे डालूँगी। तो यहाँ पे बस सब्ज़ी डाल दी है मैंने, तो वही आलू परवल की बनाऊँगी सब्ज़ी, सूखी सब्ज़ी, थोड़े से मसाले वगैरह डालूँगी और सूखी सब्ज़ी बनेगी। इधर जो है लौकी थोड़ा सा कद्दूकस कर ले रही हूँ। तो कल ही का लौकी आया था, दो लौकी पापा ले आए थे, तो एक का मैंने आधा, करीब आधा से ज़्यादा जो है सुबह वो बना दिए थे, पकौड़े बना दिए थे। इसका कतरा हम लोग बोलते हैं, गोल गोल इसका पूरा काट के ना और बेसन में घोल, बेसन के घोल में लपेट के फ्राई किया जाता है, तो उसे मैंने बनाया था। और पापा कल ही बोल दिए थे कि थोड़ा सा खीर बना देना, तो बस वही कद्दूकस कर ले रही हूँ। शाम को मैं भूल गई थी, ध्यान ही मुझे नहीं था, तो फिर बाद में ध्यान आया कि नहीं खीर भी बनाना है। तो बनने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, तो इस वजह से मैंने फिर स्टार्ट कर दिया कि बना ही देती हूँ। तो बस यहाँ पे कुकर में मैंने डाल लिया है और थोड़ी सी लौकी मैंने ली थी, बाद में ना थोड़ा सा कमी हो गया और मैंने बचा लिया था कि कहीं ज़्यादा हो जाएगा, लेकिन बाद में थोड़ा सा कम हो गया। तो यहाँ पे कुकर में मैंने रख दिया है लौकी, बस दो सीटी में ये हो जाएगा। तो हो गया है अभी, बहुत ज़्यादा सीटी नहीं लगानी होती है, थोड़ा सा जैसे सॉफ्ट हो जाए। और जो मैंने कद्दूकस वो लिया था ना, तो वो थोड़ा मोटा है, उसमें मोटे मोटे निकलते हैं, तो इस वजह से उबालना ज़रूरी था, वरना बस ऐसे ही घी में फ्राई करके भी ये बन जाता है। थोड़ा सा उसमें टाइम लगता है। दूध में जो है ज़्यादा देर तक इसे पकाना होता है और ऐसे उबालने से ये थोड़ा अच्छे से सॉफ्ट हो जाता है तो इसका टेस्ट अच्छा आता है। यहाँ पे सब्ज़ी भी लगभग बन के तैयार हो गई है। तो देखिए, देखने से काफ़ी अच्छी लग रही है। और लौकी ठंडी हो गई थी तो थोड़ा सा मैंने इसका पानी निकाल दिया और उसी कुकर में जो है अभी घी डालूँगी। इधर दूध मैंने उबलने के लिए रख दिया था इसमें डालने के लिए। तो लौकी का खीर या हलवा जो भी बनाए ना तो उसमें जब दूध डालना हो ना तो फ्रिज से निकाल के तुरंत दूध नहीं डालना चाहिए, उबाल के ही दूध डालना चाहिए, नहीं तो फट जाता है दूध। मेरे साथ ऐसा कई बार हुआ है जो है, तो मतलब तुरंत अगर उबाल के बनाया जाता है ना तो सही बनता है। तो यहाँ पे बस मैंने घी ले लिया है तीन से चार चम्मच और इसमें लौकी को फ्राई कर लूँगी। तो बहुत ही आसान है इसे बनाना, कोई झंझट नहीं है, लेकिन टेस्टी बहुत लगता है। अगर थोड़ा सा कुछ बातों का ध्यान दे दिया जाए ना, कुछ चीज़ें इसमें डाल दी जाएँ तो ये टेस्टी बहुत लगता है। बहुत ही आसान है बनाना, कम मेहनत में कम टाइम में बन जाता है। तो यहाँ पे फ्राई हो गई है लौकी और मैंने दूध इसमें डाल दिया है। दूध डालने के बाद यहाँ पे मैंने दो से तीन इलायची ले ली है, हरी वाली इलायची, तो इसको कूट ले रही हूँ। तो इलायची का टेस्ट ना किसी भी हलवे में या खीर में डाल, मतलब कुछ आप मत डालिए, सिर्फ चीनी, दूध और इलायची डाल दीजिए, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो बस यहाँ पे अच्छे से जो है कूट लिया है मैंने, मतलब थोड़ा दरदरा भी रहे तो भी अच्छा है या इलायची पाउडर रहे तो भी अच्छा है। और छिलकों को मैं यहाँ चाय पत्ती में डाल दे रही हूँ, चाय बन जाएगा और जो है अंदर का मैं खीर में डाल दूँगी।
इसके बाद पाँच से दस मिनट इसे उबाल लेना है, मतलब दूध की मात्रा जितनी हो, अगर ज़्यादा है तो ज़्यादा देर तक उबालें, चीनी डाल दें। फिर ड्राई फ्रूट्स आपके ऊपर है, आप पहले भी डाल सकते हैं और लास्ट में भी, तो मैं बाद में डालूँगी। और यहाँ पे लगा ले रही हूँ आटा, सब्जी हो गया है। तो आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि हम हाउसवाइफ सुबह जल्दी रोज़ कैसे उठें और सुबह उठने के क्या-क्या फ़ायदे हैं। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, वीडियो थोड़ा सा लंबा हो गया है लेकिन आप पूरा वॉच ज़रूर करिएगा, काफ़ी मोटिवेशन मिलेगा जल्दी उठने के लिए और जल्दी उठकर काम करने के लिए। तो यहाँ पे जो है खीर मेरी लगभग बन गई है, बस वही दो तीन बार मैंने अच्छे से उबाल लिया है जो है, और अभी गैस ऑफ कर दिया। यहाँ पे बना ले रही हूँ रोटी। तो सुबह जो है उठने के लिए ना सबसे पहले मतलब जल्दी उठने के लिए ज़रूरी है जल्दी सोना, तो इस चीज़ को बहुत ध्यान देना है जो है। और हम हाउसवाइफ का ना सुबह जल्दी उठना बहुत ही ज़रूरी है। जल्दी उठने से बहुत सारे हमारे काम आसान हो जाते हैं, उसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। तो ये मैं बाद में शेयर करूँगी, पहले हम कैसे जल्दी उठें इस चीज़ को मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। साथ के साथ देखिए यहाँ पे खाना भी मैंने निकाल दिया है, तो यहाँ पे खीर निकाल दी है और वही ड्राई फ्रूट्स मैंने उसको भी कस लिया था तो ऊपर से डाल दिया। और ये है आज का हमारा डिनर, रोटी सब्जी और lauki ki khir. सुबह मैंने आलू के पराठे बनाए थे तो इस वजह से अभी रात को मैंने सिंपल सी रोटी बनाई है और अभी यहाँ पे गैस वगैरह पोंछ ले रही हूँ। तो शाम का काम अगर हम जल्दी जल्दी ख़त्म करेंगे ना तो जल्दी खाली हो जाएंगे रात को, तो जल्दी सो जाएंगे। और सुबह उठने के लिए जल्दी ये बहुत ही ज़रूरी है कि जल्दी सोएं, क्योंकि नींद नहीं पूरा होगा ना तो सुबह नींद खुलेगी भी नहीं जल्दी, और खुल भी जाएगी ना तो आलस आएगा। तो इस वजह से थोड़ा सा मतलब इसलिए थोड़ा सा कोशिश करें कि रात को अपना काम जल्दी ख़त्म कर लें। और ऐसा भी नहीं है कि काम छोड़ के सो जाएं, ये भी मतलब करना गलत है। काम पूरा कंप्लीट करके ही सोना है। पूरे किचन की सफाई या जो भी काम है, सुबह की जो तैयारी करनी होती है, उन सब कामों को निपटा के सोएंगे तो सुबह का आपका आधा काम जो है कम भी होगा, आधा समय भी बचेगा। तो ये सारे काम निपटा लेने। तो इसके लिए एक ही चीज़ करना है कि आप शाम को थोड़ा सा जल्दी काम स्टार्ट कर दें ताकि रात को जल्दी से जल्दी ये सारे काम ख़त्म हो जाएं। तो अभी टाइम जो है दिखाऊंगी मैं, करीब सवा नौ या नौ बीस का टाइम हो रहा है। तो मुझे तो जैसे हम आदत हो गई है, मैं लेट भी सोती हूँ तो मेरी नींद खुल जाती है। बहुत सालों से मतलब उठने की ये आदत है, सुबह साढ़े चार पाँच। तो अब तो जैसे चाहे लेट सोऊं या जल्दी सोऊं, मतलब उतने टाइम तक नींद खुल जाती है। लेकिन शुरू में ऐसा नहीं होता है, शुरू में दिक्कत होती है, हम लोग को भी हुई थी, तो इस वजह से थोड़ा सा जल्दी सोना ज़रूरी होता है। तो यहाँ पे देखिए ये ड्राई फ्रूट्स वगैरह भिगा ले रही हूँ तन्मय के लिए बाउल में, और अपने लिए यहाँ पे ग्लास में मैं अंजीर भिगा ले रही हूँ। तो मैं सुबह जो है अंजीर लेती हूँ खाली पेट, और ड्राई फ्रूट्स में कुछ नहीं, सिर्फ इसी को। तो मतलब ये जो है डॉक्टर ने मुझे बताया हुआ है, कुछ हेल्थ प्रॉब्लम थी इसके लिए। तो बस यहाँ पे ये सारे काम भी मैंने निपटा लिए। तो रात का मेरा सारा काम ख़त्म हो चुका है। सुबह के लिए मुझे कुछ सब्जी वगैरह अभी नहीं कट करनी थी क्योंकि तन्मय का स्कूल कल नहीं है, तो ये सारा काम नहीं करना था। और टाइम देखिए साढ़े नौ बज गए हैं। तो अभी जो है जाऊंगी बाथरूम, हाथ मुँह धोना है, कपड़े चेंज करना है, यही सब काम है। तो सोते सोते मतलब दस बज जाएगा। तो अगर हम दस बजे सोते हैं ना तो सुबह पाँच बजे नींद खुल जाएगी, क्योंकि नींद पूरा हो जाता है। छः सात घंटे बहुत होते हैं जो है। अगर सात घंटे हम सो लेते हैं रात को तो सुबह नींद खुल जाती है। और खुलने के बाद जो है फ्रेशनेस महसूस होती है। दूसरी चीज़ कि जब आप सोएँ ना तो एक दिमाग में अपने ये बना लें कि सुबह मुझे जो है साढ़े चार, पाँच बजे उठना है। ये मन में अगर हम बोल के सोते हैं ना तो एक जो है हमारे दिमाग को मैसेज जाता है और अपने आप उस टाइम पे नींद खुल जाती है। मेरे साथ तो ऐसा हुआ। किसी किसी को नींद ही जल्दी नहीं आती है, बेड पे तो चले जाते हैं लेकिन नींद जल्दी नहीं आती है, तो इस वजह से भी लेट हो जाता है, सुबह नहीं उठ पाते हैं। तो उसके लिए ना रात को जैसे होता है कि गुनगुना पानी पी के सोएं या फिर जो है गुनगुने पानी में हाथ पैर धो के सोएं तो भी नींद अच्छी आती है। और भी बहुत सारे उपाय हैं, तो अगर आपको चाहिए जानना होगा तो कमेंट करके बताइएगा, तो उस पर मैं दूसरा वीडियो बना दूँगी। तो ये नेक्स्ट मॉर्निंग का टाइम है, करीब पौने पाँच बज रहे थे, साढ़े चार बजे मैं उठ गई थी जैसे। तो अभी मैंने तुरंत जो है गर्म पानी लिया और बाहर काफ़ी अंधेरा है, बारिश रिमझिम रिमझिम वाली हो रही है। और अभी ना मौसम जो है, पहले क्या होता था पाँच बजे तक उजाला हल्का हल्का गर्मियों में हो जाता था, लेकिन अभी मौसम तो गर्मी की का ही है, लेकिन सुबह जो है अभी उजाला थोड़ा सा लेट हो रहा है। तो यहाँ पे मैं अपने लिए गर्म पानी लेके बैठ गई हूँ। और सुबह ना ये भी बहुत ज़रूरी है, आपको एक गिलास गर्म पानी पीना ही है, ये अपनी आदत बना लीजिए जो है। और मतलब हल्का गर्म पानी, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं लेना है, गुनगुना पानी। और ये किसी को नुकसान नहीं करेगा, चाहे जिसकी एज जो भी हो, किसी को ये पानी नुकसान नहीं करेगा, फ़ायदा ही करेगा। और ये पानी पीने के टाइम ना जैसे बैठ के पाँच मिनट दीजिए इसको जो है, तो आप जब जल्दी उठेंगे तब भी जो है पाँच मिनट दस मिनट इसमें ल, मतलब दे सकते हैं। और इस टाइम पे ना हम अपने जो है माइंड को, अपने शरीर को दिन भर के कामों के लिए जो है तैयार करते हैं, सेट करते हैं कि अब इसके बाद हमें काम पे लगना है, ये ये काम करने हैं। तो ये चीज़ हम अपने दिमाग में तैयार करते हैं, तो वो मैसेज पूरी हमारी बॉडी को जाती है, तो वो पूरा बॉडी जो है काम करने के लिए फिर रेडी होता है। तो इसमें भी पाँच मिनट सात मिनट लग जाते हैं, ऐसा नहीं कि पानी तुरंत खड़े खड़े पिया और तुरंत काम पे लग गए। उसके बाद मैं यहाँ पे लगा ले रही हूँ झाड़ू। देखिए तो सुबह सुबह जो है ना बासी झाड़ू निकालना भी बहुत ज़रूरी है। हम हाउसवाइफ के लिए मैं बता रही हूँ, सुबह उठना तो सबके लिए फ़ायदेमंद होता है, लेकिन मैं जो टिप्स बता रही हूँ ये तो हम हाउसवाइफ के लिए ही कि सुबह सुबह बासी झाड़ू, जैसे मेड वगैरह आती हैं तो हम झाड़ू नहीं लगाते हैं, लेकिन सुबह का झाड़ू निकाल लेना चाहिए, अच्छा होता है, निगेटिविटी ख़त्म होती है। तो ये देखिए अपने अपने मानने के ऊपर है, जैसा जिसकी मतलब जिसकी जैसी सोच हो और जो लोग इस चीज़ को मानते हों। और एक चीज़ ये भी हो जाता, अगर प्रैक्टिकली आप देखें तो सुबह सुबह जो है थोड़ा सा झाड़ू लगा दिया जाता है तो किचन वगैरह साफ़ हो जाता है।
तो देखने में भी सही लगता है। तो मैं भी सिर्फ किचन में बरामदे में ही लगाती हूँ, पूरे घर में नहीं लगाती हूँ, सिर्फ किचन में और बरामदे में। तो पानी पी लिया है मैंने और अभी यहाँ पे झाड़ू भी लगा लिया है मैंने। तो सुबह का ना आधा घंटा जो है 45 मिनट का समय जो है हम अगर जल्दी उठते हैं तो इन सब कामों को दे लेते हैं, वरना अगर हम लेट उठेंगे तो फिर वही है, बच्चों के लिए टिफ़िन, हस्बैंड के लिए खाना, यही सब जल्दबाजी में ये सारे काम छूट जाते हैं। तो झाड़ू लगाने के बाद यहाँ पे कर ले रही हूँ ब्रश। तो सुबह सुबह ना अपने लिए पर्सनली टाइम निकालना भी ज़रूरी होता है पर्सनल हेल्थ के लिए। तो मैं यहाँ पे ब्रश कर ले रही हूँ, थोड़ा सा चेहरा वगैरह धोऊंगी कि फ्रेशनेस आ जाए और इसके बाद योगा एक्सरसाइज करूँगी। तो पहले क्या होता था, एक्सरसाइज मैं नहीं करती थी, इसके बाद डायरेक्ट मैं नहाने चली जाती थी। लेकिन अभी मैंने एक्सरसाइज जैसे बहुत दिनों से एक्सरसाइज मैंने स्टार्ट कर दिया है तो नहाना मेरा स्किप हो गया है। तो ब्रश वगैरह मैंने कर लिया है और अभी थोड़ा सा कंघी करूँगी, बाल वगैरह झाड़ूंगी। तो इससे ना जो है सुबह सुबह ये सब काम कर लेने से ना ये होता है ना, हम अपने आप को थोड़ा सा तैयार कर लेते हैं, मेंटेन कर लेते हैं ना, तो अच्छा लगता है, अपने को अच्छा फील होता है। और वैसे ही एकदम चेहरा बना हुआ है, बाल वगैरह बिखरे हुए हैं और वैसे ही हम काम करते रहते हैं ना, तो एक अजीब सा जो है निगेटिविटी रहती है। और इस तरह से अगर हम थोड़ा सा तैयार हो जाते हैं, थोड़ा सा अपने आप को ठीक कर लेते हैं ना, तो अच्छा लगता है। ऐसा करके आप देखिएगा, बहुत ही अच्छा महसूस होता है। बहुत ज़्यादा ऐसा मैं नहीं बोल रही हूँ कि मेकअप करना है, सुबह सुबह कुछ लगाना है, कुछ नहीं, सिर्फ चेहरा अच्छे से पानी से धो लीजिए, कंघी वगैरह कर लीजिए, तो उतना ही बहुत होता है। बस उसके बाद यहाँ पे बैठ गई हूँ एक्सरसाइज करने और इसके बाद प्राणायाम करूँगी। तो ये मेरा सुबह का सबसे इम्पोर्टेंट काम होता है और सबसे ज़्यादा इसमें थोड़ा सा टाइम लगता है। और ये जो है ना, मतलब इसको करने से जो है दिन भर एक प्रोडक्टिव दिन बन जाता है और एनर्जी दिन भर के कामों के लिए आती है और मेंटली फिजिकली हम हेल्दी भी रहते हैं। तो ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट, बहुत ही ज़रूरी है और इसको स्किप मैं करती हूँ ना तो मेरे ऊपर इसका मतलब असर दिखता है मुझे। एक दो दिन भी अगर मैं नहीं करती हूँ तो उसका असर मुझे दिखता है और करने से भी उसका असर भी मुझे महसूस होता है। तो इस वजह से मैं 20 से 25 मिनट एक्सरसाइज प्राणायाम को देती हूँ। और मैं तो ये कहूँगी हर हाउसवाइफ को ये बहुत ही ज़रूरी है, आप 10 से 15 मिनट टाइम सुबह ज़रूर निकालें, योगा एक्सरसाइज या मॉर्निंग वॉक करें, जो भी हो प्राणायाम करें, मतलब कुछ भी करें जो है पंद्रह बीस मिनट ज़रूर करें, बहुत ही अच्छा महसूस होता है और मेंटली फिजिकली हम इससे अच्छे रहते हैं। देखिए दिन भर तो हम पूरे परिवार के लिए काम करते ही रहते हैं, लेकिन थोड़ा सा 10-15 मिनट अपने लिए भी देना, अपने हेल्थ को भी देना बहुत ही ज़रूरी होता है, बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। और ये तभी संभव है जब हम जो है सुबह जल्दी उठेंगे। तो सुबह जल्दी उठिए और ये सारे काम करिए, बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो एक्सरसाइज मेरी यहाँ पे हो गई है लगभग और इसके बाद मैं प्राणायाम करूँगी। तो लाइट ऑफ़ करके ही करती हूँ, मतलब ये रोशनी ना अच्छी नहीं लगती है और छत पे करती हूँ ना तो वो सुबह वाली रोशनी सही रहती है। तो अब भी जो है मैंने एक्सरसाइज वगैरह कर लिया और अभी देखिए उजाला भी हो गया है। तो पूरे पर्दे मैं सुबह सुबह नहीं खोलती हूँ, जो है बाहर से पूरा दिखाई देता है, अंदर लाइट जलता है ना तो पूरा नहीं खोलती हूँ, थोड़ा सा और जब उजाला हो जाता है तब मैं खोलती हूँ। और टाइम देखिए अभी साढ़े पाँच हुए हैं और मेरा सुबह का जो है early morning routine होता है वो सारा कंप्लीट हो गया है। अब मैं किचन में जाके काम स्टार्ट कर सकती हूँ और अभी अगर काम शुरू करूँगी ना तो बहुत जल्दी सारे काम ख़त्म भी हो जाएंगे। तो अभी आ गई हूँ किचन में और रख दे रही हूँ चाय। उसके बाद जो है मुझे जो खाली पेट लेना होता है, जो मैंने भिगाया है अंजीर, उसको खाऊंगी, पानी पीऊँगी। तो सुबह मेरा जो है ये रूटीन होता है, आधा घंटा पैंतालीस मिनट इसी तरह जाते हैं। मैं पौने चार, पौने पाँच बजे उठ जाती हूँ और साढ़े पाँच तक ये सारे काम कंप्लीट होते हैं। तो अपनी फिजिकल और मेंटल हेल्थ को सही रखने के लिए, अपने काम को अच्छे ढंग से पूरे दिन करने के लिए ना सुबह जल्दी उठना बहुत ज़रूरी है और जल्दी उठने से बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। मैंने जो भी बताया वो सब तभी हो सकता है जब आप जल्दी उठेंगे। तो बस यहाँ पे पानी पी ले रही हूँ और छः बजे तक ना मेरा दो से तीन ग्लास पानी हो जाता है। तो अभी यहाँ पे चाय बना रही हूँ, उसके बाद खाना बनाऊँगी डायरेक्ट, क्योंकि आज तन्मय जाएगा नहीं तो टिफ़िन वगैरह नहीं बनाना है। तो वीडियो का एंड भी यहीं पे कर रही हूँ। आज का ब्लॉग थोड़ा सा भी पसंद आया होगा, थोड़ा सा भी अगर आपको मोटिवेशन मिला होगा मेरे इस वीडियो से, तो प्लीज़ लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, thanks for watching.